आप देख रहे हैं samachar agency of india में sai news.
नमस्कार दोस्तों, samachar agency of india की sai news में एक बार फिर आपका स्वागत है। नवरात्र का पर्व आरंभ हो चुका है। रविवार पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार तेईस से चौबीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस तक नवरात्र का पर्व चलेगा। चौबीस अक्टूबर को दशहरा है। इस साल विराजने वाली माता दुर्गा की प्रतिमाओं को कलाकारों के द्वारा अंतिम रूप दिया जा रहा है। अब लगभग कलाकारों के हाथ थमते नजर आ रहे हैं। दरअसल उनकी प्रतिमाएं लगभग पूर्णता की ओर हैं। पंद्रह अक्टूबर से नवरात्र का पर्व आरंभ हुआ है और सोलह अक्टूबर को लगभग लगभग पूर्णता की ओर प्रतिमाएं दिख रही हैं। देखिए कितने सुंदर तरीके से माता के सजावट की जा रही है, माता को परिधान पहनाए जा रहे हैं, माता को माता का श्रृंगार किया जा रहा है। बहुत ही सुंदर तरीके से यहाँ पर आप ये सारी चीज़ें देख सकते हैं। samachar agency of india की sai news के लिए अशोक सोनी की रिपोर्ट। नयनाभिराम प्रतिमाएं यहाँ पर देखने को मिल रही हैं। वास्तव में इस तरीके की प्रतिमाएं बहुत ही सुंदर प्रतिमाएं, जो आपको प्रतिमा देखते ही आपका श्रद्धा भाव से मन भर जाए, इस तरीके की प्रतिमाएं Seoni में बनती हुई आपको दिखाई दे रही है। samachar agency of india की sai news के द्वारा इसके पहले भी आपको भगवान श्री गणेश बुद्धि विनायक जिन्हें कहा जाता है, उनकी प्रतिमाओं के बनने का सिलसिला किस तरह आरंभ हुआ वो दिखाया गया। और अब हम आपको ये दिखा रहे हैं माता दुर्गा किस तरह से इनकी प्रतिमाएं बन रही हैं। माता दुर्गा के नौ रूपों की पूजा की जाती है, नौ रूपों को शक्ति स्वरूप में पूजा की जाती है। देखिए माता को साड़ी यहाँ पर पहनाई जा रही है। कितने सुंदर तरीके से, व्यवस्थित तरीके से यहाँ जो मूर्तिकार हैं, कलाकार हैं, पेंटर्स हैं, सभी के द्वारा पूरे श्रद्धा भाव के साथ माता की प्रतिमाओं का निर्माण यहाँ पर किया जा रहा है। रंग रोगन माता की प्रतिमाओं का, जैसे श्रृंगार श्रृंगार भी माता की प्रतिमाओं का कितने सुंदर तरीके से यहाँ पर किया जा रहा है, देखते ही बन रहा है। माता की चूड़ियाँ, माता के आभूषण, माता को देखिए मुकुट में किस तरीके से यहाँ पर मुकुट को सजाया जा रहा है। एक एक चीज को बहुत बारीकी से देखा जाता है कलाकारों के द्वारा। samachar agency of india की sai news के लिए अशोक सोनी की रिपोर्ट। Seoni में भगवान शिव की नगरी कहलाती है और Seoni में ये प्रतिमाएं बनने का सिलसिला लगातार जारी है। देखिए साड़ी को किस तरह से एक बालक पकड़ के खड़ा है और कलाकार के द्वारा, मूर्तिकार के द्वारा माता का श्रृंगार कर उन्हें वस्त्र उन्हें पहनाए जा रहे हैं। माता को यहाँ देखिए कितनी सुंदर सलोनी प्रतिमा आपको दिखाई दे रही होगी। जब ये प्रतिमा पंडाल में पहुंचेगी, जो प्रतिमाएं आप देख रहे हैं पॉलीथीन से ढकी हुई हैं, वो प्रतिमाएं लगभग पूर्ण हो चुकी हैं। और यहाँ पीछे पंडाल भी आपको दिखाई दे रहा होगा, पंडाल में लाइट्स भी दिखाई दे रही होंगी। वास्तव में बहुत बारीकी से कलाकारों के द्वारा प्रतिमाओं के को तैयार किया जाता है। प्रतिमाएं इस तरह से तैयार होती हैं। देखिए कितनी बारीक तरीके से, बहुत बारीकी से सारी चीज़ों को देखा जाता है। सारी चीज़ों को कलाकारों के द्वारा, मूर्तिकारों के द्वारा, पेंटर्स के द्वारा यहाँ पर किया जाता है। माता को सजाया जाता है। माता के भुजाएं आप देख सकते हैं कितने विशाल तरीके से और कितने सुंदर तरीके से गढ़ी गई हैं। samachar_agency_of_india की sai_news के लिए अशोक सोनी की रिपोर्ट। जगह जगह माता की प्रतिमाएं बन रही हैं और ये देखिए यहाँ पर माता का मुकुट कितने सुंदर तरीके से माता के मुकुट को तैयार किया जा रहा है कलाकारों के द्वारा। देखते ही बनता है उनकी श्रद्धा, उनकी कला। वास्तव में उनकी श्रद्धा और कला अपने आप में अद्भुत होती है। दो महीने तीन महीने का समय होता है जब गणेश प्रतिमा बनने, बुद्धि विनायक भगवान गणेश की प्रतिमाएं बनना आरंभ होती हैं। उसके बाद पितृपक्ष, पितृपक्ष के उपरांत माता दुर्गा की नवरात्रि आती है और इस नवरात्रि के लिए माता की प्रतिमाएं तैयार की जाती हैं। जब इन प्रतिमाओं को आप पंडाल में देखते हैं तब आपको उसके पीछे की मेहनत, उसके पीछे की सोच, उसके पीछे की लगन, ये सारी चीज़ें आप शायद इसका आकलन नहीं कर पाते होंगे। इन सारी चीज़ों को आप आ, इनका भान भी आपको नहीं होता होगा। samachar_agency_of_india का यही प्रयास है कि मूल कलाकारों को उनकी कला किस तरह की है, उनका डिवोशन किस तरह का, समर्पण किस तरह का, वो उनको भी कहीं ना कहीं माइलेज मिलना चाहिए, उन्हें भी इस बात का आ, कहीं ना कहीं पारितोषिक मिलना चाहिए जो उनके द्वारा किया जाता है। ये samachar_agency_of_india की ये कोशिश है, samachar_agency_of_india का प्रयास ये इसी तरीके का रहता है कि माता की प्रतिमा किस तरह से बनाई जा रही है वो भी आपको पता रहे। samachar_agency_of_india की sai_news के लिए अशोक सोनी की रिपोर्ट। प्रतिमाएं माता की लगभग तैयार हो चुकी हैं। अब इसके बाद ये पंडालों में जाएंगे और पंडालों में जाकर विराजेंगे। ये देखिए घिस कर तैयार कर रहे हैं प्रतिमाता का चेहरा। samachar_agency_of_india की sai_news के लिए अशोक सोनी की रिपोर्ट। अगर आपको ये खबरें पसंद आ रही हों तो आप इन्हें लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर कीजिए। साथ ही कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि आपको ये कैसी लग रही हैं। फिलहाल आपसे इजाज़त लेना चाहेंगे, हम फिर हाजिर होंगे। जय हिंद।